संगठन मजबूत होएगा तो इलेक्शन लड़ेंगे क्या आप?
संगठन मजबूत होगा तो संगठन तय करेगा, क्योंकि संगठन जो है वो समाज से है, जो समाज कहेगा वो किया जाएगा। अगर समाज ने कहा कि चुनाव में।
जय भीम दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं बहुजन समाज की अपडेट। दोस्तों, बहुजन समाज के लिए जो सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है सावित्रीबाई फुले को लेकर। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था कि सावित्रीबाई फुले ने समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के साथ शनिवार को मुलाकात की थी। ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि सावित्रीबाई फुले समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर सकती है, लेकिन दोस्तों उनका एक बड़ा बयान सामने निकल कर आ रहा है। अभी सावित्रीबाई फुले ने अपने बयान में कहा है कि वह भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए कुछ भी करने को तैयार है, वह महागठबंधन का साथ देने के लिए राजी है। हालांकि दोस्तों सावित्रीबाई फुले किस पार्टी से जुड़ेगी यह अभी तक साफ नहीं हुआ है। हालांकि मीडिया में ऐसी खबरें आ रही है तो उसको लेकर सावित्रीबाई फुले ने कहा है कि मेरे किसी भी राजनीतिक संगठन से जुड़ने की सारी खबरें गलत है। कुछ मीडिया हाउस वाले दिखा रहे हैं कि मैं इस पार्टी में जाने वाली हूँ, ये सब बातें गलत है, मैं इन सबके खिलाफ एक उचित कार्रवाई करूंगी। दोस्तों ये बातें कही थी सावित्रीबाई फुले ने। उनका एक बड़ा बयान निकल के सामने आया है। वो अभी फिलहाल किसी भी पार्टी को ज्वाइन नहीं करने वाली है। हालांकि उन्होंने ये कहा है कि वो महागठबंधन को साथ देगी 2019 के लोकसभा चुनावों में। दोस्तों अगली बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है समाजवादी पार्टी की तरफ से। समाजवादी पार्टी के बड़े नेता राम गोपाल यादव ने साफ कहा है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन होना तय है। हालांकि दोस्तों जब उनसे पूछा गया कि क्या इस गठबंधन में कांग्रेस भी शामिल होगी, लेकिन उनका कहना था कि इसका फैसला समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव जी और बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो Mayawati जी तय करेंगे। दोस्तों अगली अपडेट भी उत्तर प्रदेश में से ही आ रही है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि उत्तर प्रदेश में आरक्षण का वर्गीकरण किया जा रहा है, जिसमें दलित, महादलित, पिछड़ा, महापिछड़ा ऐसे बांट के उनके बीच में आरक्षण दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका विरोध अब जोर शोर से पकड़ने लगा है। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में आरक्षण वर्गीकरण को लेकर पिछले 6 दिनों से धरना दिया जा रहा है। सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी द्वारा पिछड़ा वर्ग दलित जाति के आरक्षण वर्गीकरण को लेकर छठे दिन भी आंबेडकर पार्क में धरना जारी रहा, जहां पे आरक्षण वर्गीकरण को लेकर आरक्षण का बंटवारा, जातियों में बंटवारा करने को लेकर ये विरोध जारी है। दोस्तों अगली बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बहुजन समाज पार्टी की तरफ से। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो Mayawati जी ने अपनी प्रेस रिलीज में एक बहुत बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि 2 अप्रैल की जो इतिहासकारी घटना हुई थी इस देश में भारत बंद के दौरान, तो दोस्तों उसमें हमारे कई नौजवानों को, कई ऐसे निर्दोषों को जेल में डाला गया और उनके ऊपर केस लगाए गए। तो Mayawati जी ने कहा है कि अगर उन निर्दोषों से केस वापस नहीं लिए गए और जो लोग अभी तक जेल में बंद है उन्हें बाहर नहीं निकाला गया, तो बहुजन समाज पार्टी राजस्थान से और मध्य प्रदेश से अपना समर्थन वापस ले लेगी कांग्रेस सरकार से।
हालांकि दोस्तों आप लोगों ने बीच में देखा होगा कि अखिलेश यादव भी कांग्रेस से काफी खफा चल रहे हैं। और दोस्तों इसी के बाद मायावती जी का एक बड़ा बयान आना कि आप लोगों ने अगर 2 अप्रैल के केस वापस नहीं लिए और निर्दोषों को नहीं छोड़ा तो हम लोग आपसे समर्थन वापस ले लेंगे कांग्रेस से। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस के पास ज्यादा ऑप्शन तो है नहीं, उनके पास कोई ज्यादा बहुमत तो है नहीं एमपी में, और राजस्थान में भी एक ही सीट ज्यादा है उनकी बहुमत से। मुझे ऐसा लगता है कि बसपा सुप्रीमो मायावती जी के दबाव के कारण राजस्थान की कांग्रेस सरकार और मध्य प्रदेश की भी कांग्रेस सरकार निर्दोषों से अपने केस वापस ले लेगी और जो निर्दोष लोग जेल में बंद है उन्हें भी छोड़ देगी। दोस्तों ये मायावती जी का बहुत बड़ा बयान था जो सामने निकल के आया था। दोस्तों अगली अपडेट निकल कर आ रही है भीम आर्मी की तरफ से। भीम आर्मी के संस्थापक एडवोकेट chandrashekhar azad ने मीडिया के सामने एक मुद्दा उठाया है कि दोस्तों आप लोगों को याद ही होगा कि पिछले साल 2017 में 1 जनवरी को भीमा कोरेगांव में हिंसा हुई थी, जिसकी एक आई विटनेस लड़की थी जिसका नाम था पूजा सुरेश सकट। लेकिन दोस्तों उस लड़की की हत्या कर दी गई थी और इस मामले में 9 लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हुई थी, लेकिन अभी तक महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया है। दोस्तों इस बारे में बात करते हुए भीम आर्मी के संस्थापक चंद्रशेखर आजाद ने क्या कहा, आप खुद ही देख लीजिए।
मैं आपको अपनी तरफ से एक जानकारी देना चाहता हूं। मैं चाहता हूं, मैं कल परसों से इस बात कह रहा हूं कि मीडिया हमारी आवाज़ उठा रही है, मीडिया पूरे देश में हमें दिखा रही है, तो आपके माध्यम से एक आवाज़ उठाना चाहता हूँ। भीमा कोरेगांव के लिए बार बार बात हो रही है। भीमा कोरेगांव पिछली बार वो इंसिडेंट जो हुआ था, वो जो साजिशन ये सब चीज़ें करवाई गई थी, उसमें जो आई विटनेस थी पूजा सुरेश सकट जो है, उस बिटिया की हत्या हुई है। 9 लोगों के खिलाफ एफआईआर थी, आज तक उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया है। SC/ST का जो कानून एक्ट हमें मिला हुआ है उसका बिल्कुल दुरुपयोग किया गया है। सरकार आरोपियों को बचा रही है, मिलिंद एकबोटे संभाजी भिड़े को बचा रही है, और यहाँ के जो निर्दोष लोग हैं, यहाँ के जो अम्बेडकरवादी, जो बाबा साहब को मानते हैं, संविधान का पालन करते हैं, उनकी आवाज को दबाया जा रहा है।
दोस्तों अगली अपडेट भी चंद्रशेखर आजाद जी की तरफ से निकल कर आ रही है। चंद्रशेखर आजाद जी से जब एक पत्रकार ने पूछा कि क्या आप इलेक्शन लड़ेंगे, अगर समाज चाहेगा और संगठन चाहेगा तो चुनाव भी लड़ेंगे, तो दोस्तों वो वीडियो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं।
संगठन मजबूत होएगा तो इलेक्शन लड़ेंगे क्या आप?
संगठन मजबूत होगा तो संगठन तय करेगा, क्योंकि संगठन जो है वो समाज से है, जो समाज कहेगा वो किया जाएगा। अगर समाज ने कहा कि चुनाव में पार्टिसिपेट करना तो किया जाएगा।
अभी ये पता चला है कि जो।
दोस्तों वीडियो के माध्यम से आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि चंद्रशेखर आजाद जी ने क्या कहा है। दोस्तों एक विशेष बात, मैं 1 जनवरी 2019 से एक नई चीज की शुरुआत करने जा रहा हूं अपने वीडियोस के अंदर। मैं आप लोगों को वीडियो के आखिरी में जो उस तारीख का बहुजन इतिहास है वो बताऊंगा, जैसे कि 1 तारीख को क्या हुआ था, 2 तारीख को क्या हुआ था, 3 जनवरी को क्या हुआ था, और किसी का महापरिनिर्वाण दिवस है या किसी का जन्म दिवस है हमारे बहुजन समाज के महापुरुषों का, जो अधिकतर हम लोगों को नहीं पता रहता। तो दोस्तों मेरे वीडियो के माध्यम से आप सब कुछ जान पाएंगे। तो दोस्तों वो चीज मैं आज से स्टार्ट करने जा रहा हूँ। अगर आपको ये चीज पसंद आए तो प्लीज मुझे नीचे में कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो।
दोस्तों, 1 जनवरी का बहुजन इतिहास है कि 1 जनवरी 1848 के दिन राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले, राष्ट्रमाता सावित्रीबाई फुले और फातिमा बेग ने भारत के अंदर बेटियों और महिलाओं की शिक्षा के लिए पहली पाठशाला खोली थी, आज ही के दिन 1 जनवरी 1848 में। दोस्तों, आज का दूसरा बहुजन इतिहास है कि 1 जनवरी 1818 में 500 वीर महार सैनिकों ने 28,000 ब्राह्मण पेशवाओं को धूल चटा दी थी भीमा कोरेगांव के अंदर। और इस दिन को बहुजन समाज के लोग अपने शौर्य दिवस के रूप में भी मनाते हैं। और दोस्तों, भीमा कोरेगांव पे डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर भी जाया करते रहते थे और उन्होंने अपने बहुजन समाज के लोगों से कहा था वो हमारे शौर्य का प्रतीक है और वहां पे हर साल जाना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मेरा सलाम है उन 500 महार सैनिकों को जिन्होंने भीमा कोरेगांव का युद्ध जीता था, वो भी 500 थे और 28,000 पेशवाओं को धूल चटा दी थी। दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें बिना कहीं पर भी मत जाइएगा, इसको लाइक जरूर कीजिएगा क्योंकि आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बढ़ा देता है अगली वीडियो बनाने के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा हर आम्बेडकरवादी के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, क्योंकि यह वीडियो हर किसी तक पहुंचनी चाहिए, हर किसी को बहुजन समाज की अपडेट मिलनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे ही एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबा दीजिए और बाजू में एक नोटिफिकेशन बेल का ऑप्शन है, उसे भी दबा दीजिए। हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।